महादेव, जय शिव शंभो। भगवान भोलेनाथ की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी शुभकामना है, यही हमारी मंगल कामना है। तो सावन में भोलेनाथ को शिवलिंग पर शमी पत्र अर्पित करने से क्या पुण्य प्राप्त होता है? भगवान शिव को शमी पत्र अर्पित करना शास्त्रों में बहुत शुभ माना जाता है। सावन का महीना भगवान भोलेनाथ को समर्पित है। सच्चे मन और पूरी श्रद्धा के साथ की गई पूजा से भगवान भोलेनाथ जल्द ही प्रसन्न हो जाते हैं और भक्तों की सभी मनोकामनाएँ पूरी करते हैं। सावन के महीने में शिवलिंग पूजा का विशेष महत्व होता है। शिवलिंग पर शिव जी के प्रिय धतुरा मदार के फूल बिल्व पत्र के साथ अगर समी पत्र भी चढ़ाया जाए तो शुभ माना जाता है। शास्त्रों में बताया गया है कि भगवान शिव को समी पत्र अगर विधिवत तरीके से चढ़ा जाए तो उसका फल बहुत ज़्यादा मिलता है। तो आइए भगवान भोलेनाथ को हम समी पत्र कैसे अर्पित करें, इसी के संदर्भ में जानकारी दे रहे हैं। सावन का महीना भगवान शिव को समर्पित है। सावन के महीने में सुबह नित्य क्रिया से निवृत्त होने के बाद भगवान शिव के मंदिर में जाकर पूर्व या उत्तर दिशा की ओर मुख करके बैठें। इसके बाद तांबे के लोटे में जल लेकर उसमें थोड़ा गंगा जल, सफ़ेद चंदन, चावल मिलाकर शिवलिंग पर अर्पित करें। इसके बाद भगवान शिव का अभिषेक करते समय ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप जरूर करें। शमी के पेड़ को ग्रंथों में शुभ माना गया है। ऐसी मान्यता है कि भगवान श्री राम जब रावण का वध करके आए थे तो वहां से उनके वापस लौटने के बाद से ही शमी के वृक्ष की पूजा की थी। वही दूसरी कथा के अनुसार महाभारत में पांडवों को अज्ञातवास दिए जाने पर उन्होंने अपने अस्त्र शस्त्र को शमी के वृक्ष में छिपा दिया था। इसी कारण से शमी के वृक्ष का बहुत ज़्यादा महत्व है। तो हर हर महादेव, जय शिव शंभो।